रूस और यूक्रेन दोनों ही देश युद्ध की आग में झुलस रहे हैं। रूस के ताबड़तोड़ हमलों का अब यूक्रेन भी मुंह तोड़ जवाब दे रहा है। एक एक कर अपने इलाके गंवाने वाली यूक्रेनी सेना अब रूस पर हमलावर हो रही है। पश्चिमी देशों से मिल रही हथियारों की खेप का अब यूक्रेनी सेना फायदा उठाती दिख रही है। हाल में यूक्रेन ने भी रूस पर अपने हमलों को तेज कर दिया है। अमेरिकी हथियारों के दम पर यूक्रेन ने रूस को कई मोर्चों पर धूल चटाना शुरू कर दिया है। खासतौर से तब जब america ने यूक्रेन को अपनी अटैकमस मिसाइलों से रूस के अंदर हमला करने की छूट दे दी है। इसी क्रम में रूस ने कब्जे वाले क्राइमिया पर, जहां पहले से ही यूक्रेन की नजर है, उसे एक बार फिर से दहलाना शुरू कर दिया है। बीती 23 जून को यूक्रेनी सेना ने रूस के क्राइमिया शहर में बड़े और खतरनाक missile अटैक को अंजाम दिया। क्राइमिया के सेवस्तोपोल शहर के ऊपर यूक्रेन ने america की अटैकमस missile से जबरदस्त धावा बोला। यूक्रेन के missile हमले की कई वीडियोस भी सोशल मीडिया पर छाई हुई हैं। लंबी दूरी की missile को क्राइमिया के आसमान पर साफ तौर से देखा जा सकता है। ब्लैक सी के किनारे बैठे लोगों में missile हमले के खौफ में अफरा तफरी का माहौल देखा गया। लोग जान बचाने के लिए इधर उधर भागते दिखाई दिए। खैर, क्लस्टर हथियारों से लैस यूक्रेन की ओर से दागी गई मिसाइलें हवा में ही ब्लास्ट हो गईं। वीडियो में एक विस्फोट हुई missile की खतरनाक आवाज सुनी जा सकती है। बताया जाता है कि बड़ा नुकसान पहुंचाने के मकसद से लॉन्च की गई अमेरिकी missile हालांकि हवा में ही तबाह हो गई, मगर सेवस्तोपोल के गवर्नर ने बताया कि शुरुआती जांच रिपोर्ट में 4 लोगों की मौत की खबर सामने आई है। इनमें 2 बच्चे भी शामिल हैं। वहीं हमले में 27 बच्चों के साथ 150 से ज्यादा लोग बुरी तरह से जख्मी हो गए हैं। इनमें से 6 की हालत बेहद गंभीर बताई जा रही है, जबकि 80 से ज्यादा लोगों को अस्पताल में भर्ती किया गया। वहीं रूसी रक्षा मंत्रालय ने कहा कि 4 अटैकमस मिसाइलों को हवा में ही खत्म कर दिया गया, जबकि 5वीं missile अपने रास्ते से भटक गई और शहर में ब्लास्ट हुई। सेवस्तोपोल में नागरिकों को निशाना बनाकर किए गए हमलों का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। क्राइमिया पर यूक्रेनी missile हमले की जिम्मेदारी america की है। यूक्रेन ने america की ओर से सप्लाई की गई अटैकमस मिसाइलों का इस्तेमाल किया। america और यूक्रेन नागरिकों पर जानबूझकर किए गए missile हमले के लिए जिम्मेदार हैं।
सेवस्तोपोल की इमरजेंसी सर्विस यूनिट के प्रमुख की माने तो जो समुद्र किनारे थे उन्हें सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचा है। क्लस्टर हथियारों के कुछ हिस्से समुद्र तट की ओर गिरे थे। घायलों के शरीर पर छर्रे के घाव थे। हमने पहले उन लोगों को निकाला जो गंभीर रूप से घायल थे। डॉक्टरों ने प्राथमिक उपचार कर दिया और उन्हें एम्बुलेंस कर्मचारियों को सौंप दिया। missile अटैक के दौरान स्थानीय निवासियों ने घायलों को घटनास्थल से निकालने में मदद की। बता दें कि क्राइमिया पर ब्लैक सी पोर्ट सिटी और नेवी कैंप को साल 2014 में रूस ने अपने कब्जे में लिया था, मगर america समेत पश्चिमी देश इस इलाके को आज भी यूक्रेन का हिस्सा मानते हैं। बताया जाता है कि सेवस्तोपोल पर अक्सर यूक्रेन की ओर से गोलीबारी होती रहती है, मगर बीते रविवार को हुआ हमला काफी घातक माना गया है।